जहां एक तरफ कनाडा के पीएम को अब रूस की तरफ से भी लताड़ पड़ी है और भारत में जो रूसी राजदूत हैं उन्होंने क्यों फटकार लगाया है, तो जानेंगे क्यों उन्होंने जयशंकर के बाद कह दिया कि तुमने यहाँ पर जमावड़ा लगा रखा है, अड्डा बना दिया है। जानेंगे यहाँ क्या चल रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ नेपाल के पीएम चाइना पहुंचे और चाइना ने ऑफर दिया NATO में शामिल हो जाओ, जिसके बाद नेपाल ने क्या किया, जानेंगे geopolitics में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। बात करें जस्टिन ट्रूडो की, तो आजकल दिन खराब चल रहे हैं बेचारे के, कुछ से कुछ कर रहा है और जो कर रहा है वही उल्टा पड़ रहा है। अमेरिका को खुश करने के लिए Ukraine के राष्ट्रपति जेलेंस्की को बुलाया, लेकिन जेलेंस्की के साथ एक और बीच में चीज आ गई और वो चीज थी हुंका। हुंका का सम्मान हुआ, दो बार उठकर तालियां क्या बजाई, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर समस्याएं खड़ी हो गई। अब लोगों ने सवाल करना शुरू कर दिया, बड़े-बड़े देशों ने। पहले इजराइल ने फटकार लगाई और कहा ये क्या हरकत है, क्या कर रहे हो तुम, एक नाजी वेटरन को अभिवादन दे रहे हो। तो उसके बाद माफी मांगना पड़ा स्पीकर को। फिर मामला यहीं खत्म नहीं हुआ, रूस ने तुरंत इनके विदेश मंत्रालय को बुला लिया और उन्हें कहा कि हमें जवाब दो, तुमने ऐसा क्यों किया, तुमने एक नाजी को अपने संसद में इतना बड़ा सम्मान क्यों दिया। तो वहीं दूसरी तरफ जो डेनिस अलीपोव भारत में हैं, इनके राजदूत, उन्होंने तो गजब की क्लास लगाई। ये ट्वीट देख रहे हैं आप, इस ट्वीट में उन्होंने कहा कि हाँ जी, यहाँ नाजियों के लिए भी स्वर्ग बन गया है। अब इसका क्या मतलब है? डॉक्टर एस जयशंकर ने अपने भाषण में ये कहा था कि कनाडा आतंकियों की शरणस्थली बन गया है, स्वर्ग बन गया है, और इसी बात को लेकर डेनिस अलीपोव ने भी आगे बात को बढ़ाया और कहा कि हाँ जी, यहाँ पर नाजियों का भी अड्डा बन गया है। साथ ही साथ उन्होंने जेलेंस्की की भी क्लास लगाई और कहा कि तुम्हारे दादा अगर अभी जिंदा होते ना तो उन्हें बहुत अफसोस होता कि तू उनका पोता क्या कर रहा है। खैर, ये तो जस्टिन ट्रूडो की क्लास लगनी शुरू हुई है, एक के बाद एक लगता है दिन खराब हो गया है। पर वहीं दूसरी तरफ नेपाल को NATO में शामिल करने का ऑफर दिया चाइना ने और ये स्थिति बहुत मुश्किल भरा बन गया नेपाल के लिए। क्या आपको पता है, ये जो चाइना चाहता है कि अक्साई चीन भी उसे चाहिए, अरुणाचल प्रदेश भी उसे चाहिए, नेपाल भी उसे चाहिए, सिक्किम भी चाहिए उसे और भूटान भी चाहिए। आखिर क्यों चाहिए? इन सब के पीछे क्या है? 21वीं सदी की लड़ाई किस चीज़ के लिए हो रही है? तो आपको बता दें, ये लड़ाई हो रही है ताजे पानी के लिए। चाइना को ये सारा चाहिए, ये पांचों चाहिए। ये पांचों इसलिए चाहिए क्योंकि उसे पानी चाहिए। कई बार हम लोग एक टर्म सुनते हैं, वो टर्म क्या सुनते हैं? फाइव फिंगर्स और पाम। ये फाइव फिंगर्स में कौन-कौन आते हैं? लद्दाख, नेपाल, सिक्किम, भूटान और अरुणाचल प्रदेश।
और हथेली कौन बनता है? हथेली बनता है तिब्बत। ये कहाँ से आया ये कॉन्सेप्ट? तो आपको बता दें 1940 का समय था जब माओ इस तरीके के स्पीच देते थे और कहते थे कि हमें ये फाइव फिंगर चाहिए पाम के साथ। इन्होंने तिब्बत के ऊपर हमला कर दिया। क्यों तिब्बत के ऊपर हमला किया? क्योंकि इन्होंने तिब्बत को कमजोर पाया, बौद्ध धर्म अपना चुके थे ये लोग, हथियार छोड़ चुके थे, इन्हें कब्जा में लेना आसान था और 1950 में इन्होंने तिब्बत पर कब्जा कर लिया। माओ की जो सोच थी, माओ ने हथेली पर कब्जा कर लिया। अब हथेली पर कब्जा करने के बाद माओ को फिंगर्स चाहिए थे। अब आपको बता दें तिब्बत में आखिर क्या था? तिब्बत में साउथ का सबसे बड़ा वाटर टावर था। तिब्बत कब्जाने के बाद क्या इसकी प्यास मिट गई? नहीं, इसकी प्यास नहीं मिटी। तिब्बत के बाद इसे लद्दाख चाहिए था। क्यों? क्योंकि यहाँ इंडस नदी है। उसके बाद इसे नेपाल चाहिए था। क्यों? क्योंकि नेपाल घर है हिमालय से निकलने वाली नदियों का। उसके बाद इसे सिक्किम चाहिए था। क्यों? क्योंकि यहाँ से तीस्ता निकलती है। फिर इसे भूटान चाहिए था, क्योंकि भूटान में भी बहुत सारे रिवर थे, बहुत सारी नदियां हैं। लेकिन अरुणाचल क्यों चाहिए? अरुणाचल इसलिए चाहिए कि इसने तिब्बत को कब्जाया तो जरूर, लेकिन तिब्बत के पास मात्र एक तिहाई पानी ही ब्रह्मपुत्र का है, दो तिहाई पानी अरुणाचल के पास है। और चाइना नहीं चाहता है कि इतनी बड़ी ताकत भारत बांग्लादेश जैसे देशों के पास रहे। वो चाहता है कि इस पूरी ताकत पर उसका हक हो। मतलब आने वाली लड़ाई क्या पानी के लिए कर रहा है चाइना? आखिर क्यों? तो ये नक्शा आपको बताता है। चौरानवे प्रतिशत जनता कहाँ रखती है? दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी जनसंख्या वाला देश है ये, और इसकी जनसंख्या चौरानवे प्रतिशत रहती है बहुत ही छोटे इलाके में जो समंदर के पास है, क्योंकि इनके पास पानी नहीं है। छः प्रतिशत जनता यहाँ रहती है जहाँ पानी के स्रोत नहीं है। और ये स्रोत कैसे हासिल होंगे? फ्रेश वाटर कैसे हासिल होगा? तभी हासिल होगा जब एशिया के इन देशों पर कब्जा करेगा चाइना। और इसी के लिए चाइना अलग-अलग नीति बनाता रहता है कि किसको कैसे पकड़े, आपस में लड़वाएं और लड़वा कर फिर कब्जा करें। भूटान के साथ ट्रीटी साइन करना हो चुपके चुपके, या फिर नेपाल को अपने घर में बुलाकर कुछ इसी तरीके के ट्रीटी साइन करने की बात हो, चाइना बहुत सोचे समझे प्लान के तहत चलता है। नेपाल के पीएम जब चाइना पहुंचे तो उनके स्वागत के लिए कालीन बिछा दिया गया, ये एकदम लाल वाला लंबा सा बड़ा सा कालीन, और स्वागत ऐसा कि एक बार को प्रचंड भी सोच रहे हो कि मुझे ले जा तो रहे हो बेटा, चाहिए क्या तुम्हें, जरूर कुछ जरूर चाहिए।
और ऐसा ही हुआ। यहाँ बिजनेस मीटिंग हुई। बिजनेस मीटिंग के बाद प्रचंड के सामने कुछ ऐसे शर्तें रख दी गई कि जॉइंट स्टेटमेंट में अगर प्रचंड ये सब कुछ बोलते तो प्रचंड के लिए सबसे बड़ी मुश्किल खड़ी हो जाती। क्या कहा चाइना ने? चाइना ने कहा, नेपाल ऐसा करो, तुम हमारे साथ बीआरआई पर हाँ कर दो कि हाँ भाई हम बीआरआई लेकर आगे बढ़ेंगे, उसके बाद तुम जीएसआई पर भी हाँ कह दो, जीडीआई पे भी हाँ कह दो, जीसीआई पे भी हाँ कह दो। प्रचंड का दिमाग घूम गया और वो हिचकने लगे कि नहीं देखो बीआरआई के लिए हाँ कह देंगे हम, जीडीआई के लिए भी हाँ कह देंगे हम, जीसीआई के लिए हम हाँ नहीं कहेंगे। क्यों? जीडीआई है ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव, चलो हम भी विकास करना चाहते हैं, तुम्हारे साथ मिलकर विकास कर लेंगे। बीआरआई के तहत चलो हम भी तुम्हारे कंस्ट्रक्शन और इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में सोच लेंगे, आगे बात कर लेंगे। लेकिन ये जो सिक्योरिटी वाले पैक्ट हैं जीएसआई और जीसीआई, जिसे दुनिया कहती है कि क्वाड और NATO के खिलाफ चाइना ने एक ग्रुप बनाया है, इसे हम साइन नहीं करेंगे। अब चाइना का दिमाग घूम गया, इसे बुलाया यहाँ पर और हम चाहते थे कि ये साइन करे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। आपको बता दें, चाइना का एक बहुत सोचा समझा प्लान है। चाइना हर हाल में अपनी बात को मनवाना चाहता है। एक ग्रुप भले बना लेगा चाइना, लेकिन इस ग्रुप में जो जो जाएगा फिर उसके अधीन हो जाएगा। साउथ चाइना सी के देशों को वो टच नहीं करता है। क्यों? इस ग्रुप के लिए इसलिए क्योंकि उसी पर तो कब्जा जमाना है, उसी को शामिल कर लेगा तो फिर कब्जा किस पर जमाएगा। भारत को घेरने की कोशिश करता है और अपने ये पाम और फाइव फिंगर वाली थ्योरी इसे सही करने के लिए जो भी हो सकता है वो करने की कोशिश कर रहा है। क्वाड और NATO के चक्कर में 2013 में जिनपिंग लेकर आए जीएसआई, जीडीआई, बीआरआई इन सारे को, लेकिन अब उन्हें नेपाल से बड़ा झटका मिला है। हालांकि प्रचंड ने एक बार इंटरव्यू के दौरान कहा था कि देखो हम जीएसआई में ऐसे भी शामिल नहीं हो सकते हैं क्योंकि हमने इंडो पैसिफिक के लिए अमेरिका को हाँ कहा है, और अगर हमने अमेरिका को हाँ कहा है तो जीएसआई में तो अमेरिका है ही नहीं। जब अमेरिका नहीं है तो हम इस पैक्ट को कैसे साइन कर सकते हैं। खैर, इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।